तो यह देखिए यहां पे छूच का साग जो मेरी अम्मा बना अम्मा चूग्री मैं अनस्दीक से आपको पत्ता दिखाती हूं अम्मा तक देखे यह देखिए यह जी चूच का साग ठीक है और यह बड़ा ध्यान से चुगुणा भी पड़ता है इस तरह से निकालना बड़ता है साव सुत्र नहीं तो इसमें पता क्या डर रहता है क्या रहा मैंने दिकर श्रूआ है जो दिखते नहीं तो ध्यान से मतलब इसको चुग के तो यह देखो अम्मा को बड़ा इड़ी है इसको चुगने का अम्मा को कहें मुझे भी था उनीस आलोगे शादी को यहां कौनात यहां पे बहुत सारा है यह देखो और पानी यहां का जो है ना आप नीचे के पत्थर ग क्यामरा लेके जाते हो फिर हमें ना ढंग से दिखता नहीं है यह नैच्रल जो चीजे होती है ना आप ढंग से दिखाया करो चलो ठीक है लगतानी की पानी चल रहा है तादी रहा है यह तादी रहा है यह तालना तो पड़ेगा यह ती चूछ रहा है तादी बढ़ा करें के दो हें रोग्गा है पूलीन लेगा अगा यह तैसे शूतराच रहा है चोर्षोटी रहा ते लोटे कुझ्यूसे तालने बढ़े वड़ें कि एक पत्ता तालना बढ़ें ते ने गेंहा। यह लोग में आपके बीड़ात कर दोगा है अच्छा जा चाल्ची दुझ्ज सागचु कोने हो अरी फूज भर लाज भुज दो दो कि एकादीना दो वह निडिका मैसा कि पयार पयार पीदानियों पहहर फीस्साम कि देखे को पाने प्लीज कोई भी वीडियो मिस मत करना, कोई भी स्कीप मिस मत करना, कोई भी पार्ट स्कीप मत करना, मतल्ल मेरे बोलने का यह मतल्लेव कोई आम न चूक दिया और मैं बनी हुआ शर्व विडियो बनाने वाली मैंने भी चूक थोड़ा थोड़ा कुए अधर मेरे वीडियो बनाती तो इसा लगता ना कि यह नहीं करते हो ननी कोई काम नियुक्त मैं बहूंत काम करती हूं, पता है, आप लोगों को, अपने को बने को,ượngड़ा, पसके बने के, आपनी करो, क्योंकि हमारे बुराइ खुद खुद करो, बुराइ करने को जी उन चलोगी, ऑव्मा जीeded». जी रम्रम जैमातदी कैसे हो अब सभी सभी का तो आज हम बनाने जा रहे हैं छूच का साग जो कि हमने चूगा था नीचे खड में अम्मा के साथ और छूच का साग बहुत ही गुनकारी जानते होंगे इस तरह का थोड़ी सी दिक्कत आती है वाकी खाने में बहुत अमेजिंग होता है बहुत ही ज्यादा मितलब और निरोगी होता है इस संसर्सों का साथ खते ना वो थोड़ा सा वो रधता है क्या पूलते उसको बायला है रहा लख दी बो रहते कि अब तू थोड़ी सी ना कम जोर होगी मतलब ठीक हो गई हो गया तो तो पीला नी होना चीज तरह का यह देखेछ यह इस तरह का है यह देखो यह हरा हरा दो इसको कट करने के 조ह मैं अज़रा करना की जिसम और भी चुछ को आगी तरह का का साग ना दोंगि सुपा के लिए फिर सुबह तड़काई लगाना हमने है ना तो चलो यह देखिए यह मैंने यहां पर बारीक बारीक कट कर लिया है इसको न अच्छी तरह से छाटना पड़ता है तो थोड़ा सा डर और खटके किना रहते तो थोड़े जीव जनतों का भी डर रहता है तो यह देखिए इस तर करकते ज़कर लेpseा है तो अब भग्वारीक बादोर यह कह लाखतें से जूतबस तो यह जाता है कैना माना पड़ेंगा मैंने निकाल गयोगी किर्कथयों पाता पुझ्य के लिए भी क्विज्दक,बढ़करें और साग कीलिए न खर ते कट है काटना पड़ा है पिसलिए nego यह इस तरह से करके करते हैं if you make a लोगं से मिलती हुआ एक बार इसको दो दिआ है एक बार इसको फिर से दोएंगी तो यह देखिए काट की मैंने इसको धो भी दिया एक-दो पानी से और अभी मैं इसको जो है क्योंकि छूच का साग होता है यह बिल्कुल थोड़ा हो जाता है तो और मैं आप लोगों को बात बताओं कि इसका पुझू भी बनता है तब क्यासे बना था तब इसमें खाली तुड़का देना था और पहले आलू भूल लेना था जैसे आलू हम बनाते हैं और फिर बाद में इसको डालना था तो उसको बोलते हैं आलू जूच का भूझू वह बहुत बहुत टेश्टी होता है तो यह देखो अधीक है कर तो अभी मैं साएस को निकाल के डाल देते हूं और अभी मैंने इसमें डाल दिये चावल दो के और अभी मैं डालूँगी इसमें नमक मैंने पतिली में डाला इसको नमक मैं थोड़ा कम डालूँगी फिर बाद में टेस्ट कर लेंगे और डालेंगे इसमें हम पानी आधा लिल्टर में ब sofa दाल दिया क्योंकि इसमें खुदLY बहुत ज़धा पानी शोता है और में अटाना होता साँ रखेश हो हवास हमारा दश्चू साग कभी साग कि ये अट रखेश वहाद बार प्क जाना के ये वहादा है जो कि पीसा हुआ अद्रक है यह देखिए और बाकी फिर तड़के में डालेंगे जो भी डालना होगा तो यह अद्रक पाउडर है और पहले मैंने इसमें बेसन डाला और हम मकी काटा भी डालते हैं अगर बेसन नहीं डालना तो मकी काटा अच्छा रहता है पर आज नहीं था मकी काटा तो हमने इसमें यह डाल दिया और यह दिखिए यह थोड़ा से मैंने कुटा हुआ धनिया डाला इसमें और अब इसमें बहुत घोटा लगाएंगे इसको बहुत ज्यादा घोटा पर इसका कलर कुछ और जैसा दिख रहा है आज कैमरे में हल्दी थोड़ी कम रहे गिए तब दिख रहा है ऐसा और अब इसको बहुत घोटा लगाएंगे और घोटो और घोटो और घोटो भूले नात भंगियां और घोटो मैंने गाना भी गाए दिया शिवशंकर का तो यह देखिए इस तरह से इसको बिलकुल चावल और साग दिखना ने चीए लग लग इस तरह से हमें इसको बना देते हैं और पुजू अलग तरीके से बनता है तो यह देखो वैसे हरी मिर्च और आद्दे का दरड़ा डावते हैं इसमें तब घोटते हैं इसको और मक्की का आटा तीन चीज़ें तो चलिए भी तड़का लगा लेते हैं इसको तो चलिए यह लगा दिया मनें तड़का प्यास जाला धनिया मेथी लाल मिर्च को साग के लिए मेथी हम जरूर आलते हैं और यह देखिए बस जादानी इसको जलाना है अब हम साग डालेंगे अञे देखिए यह मैंने साग कि डाल दिया और अब यह इसको पोली दे और गोलेंगे दोय के को पारखि वी कर दोल्ग है हाई दोय को पारखित पाय का ली जड़त जबें पारखित थीप्टल पाती थे टो पाई पाले तुर वा लोगत लड़त के अपार दे पाई यह देखिए यह बन गया हमारा साग और साग बहुत मज़े का बनाया पर चपाती लगा लेते हुआ यहां पर में रख दिया तवा और यहां पर जला दी आग जी हम बनाएंगे रोटी